नमस्कार दोस्तों, apnatrader में आपका स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Zerodha में अगर आपको अपने शेयर्स के अगेंस्ट शेयर्स को कोलेटरल रख के उसके अगेंस्ट Margin लेना है तो वो कैसे लेते हैं। तो ये मैं आपको Zerodha की kite app में दिखा रहा हूँ कि आप किस तरीके से अपने शेयर्स को कोलेटरल रख के Margin ले सकते हैं। तो जैसे आपके इसमें आपकी kite app में जो एक ही पोर्टफोलियो होता है, इसी तरह का एक पोर्टफोलियो अगर आप यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपको आपके जो है कंसोल का पोर्टफोलियो दिखता है। और ये एक्चुअली अगर आप इस पे पोर्टफोलियो पे क्लिक करेंगे तो ये आपके ब्राउज़र में खुलता है। तो अभी जैसे मैंने क्लिक किया तो ये मेरा पोर्टफोलियो पूरा है। तो ये आपकी होल्डिंग्स दिखाता है, यानी पहली बात ये कि आपको वो शेयर्स जो आपकी Zerodha के डीपी अकाउंट में होल्डिंग में आपने रखे हैं, यानी आपने कम से कम दो दिन पहले बाय किया हुआ है और वो आपके डीपी में आ चुका है। फिर से समझ लीजिए, अगर आपने आज ही शेयर बाय किया है और अभी तक आपके डीपी में नहीं आया है तो आप उसे एज ए कोलेट्रल यूज़ नहीं कर सकते हैं। जो आपके डीपी में आ चुका है आप उसे ही कोलेट्रल यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये आपके यहाँ पे दिखा रहा है कि ये आपका होल्डिंग है, ये देखिए। और इस पे अगर आप नीचे जाएंगे तो जो भी शेयर आपके पास है वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। देखिए, जैसे ये हम एग्जाम्पल के लिए देखते हैं कि ये देखिए, मैंने एक सैम्पल के लिए ये एक एसबीआई का सिर्फ एक शेयर, यहाँ क्वांटिटी आपको दिख रही है, एक शेयर जो है वो मैंने सैम्पल के लिए यहाँ पे ख़रीद के रखा है। और अगर मैं सिर्फ एक शेयर को अगर मैं एज ए कोलेट्रल अगर मैं रखना चाहता हूँ Zerodha के पास, तो उसके लिए क्या करेंगे, तो उसके लिए मैं इस पर क्लिक करूँगा ऐसे, और ये सारे ऑप्शन आए हैं। देखिए, अब इनमें एक ही ऑप्शन है pledge for margin, ये इस ऑप्शन को हम यूज़ करेंगे। लेकिन प्लीज़ अंडरस्टैंड, इस वीडियो में मैं पहले आपको मैं ये दिखा रहा हूँ कि ये आप किस तरीके से आप शेयर्स को pledge कर सकते हैं एक्स्ट्रा Margin के लिए। इसमें बहुत सारी और भी चीज़ें हैं जो मैं आपको इसके आगे step by step बताऊंगा। हाँ, कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान रखने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं, उनके बिना आपको काफ़ी हैवी लॉस हो सकता है, तो ध्यान रखिए। तो चलिए यहाँ दिखाते हैं pledge कैसे करते हैं। तो ये आप pledge for margin पे क्लिक करेंगे इस तरह से, तो ये आपको दिखता है। ये इंटरफेस आप थोड़ा ध्यान से देखिए। आप इस इंटरफेस को चाहें तो यहाँ से ऊपर से जो है बंद भी कर सकते हैं। ये दोबारा से मैं बंद करके दिखा देता हूँ, फिर से दिखाइए। ये क्लिक किया, pledge for margin पे क्लिक किया, और ये इंटरफेस खुलता है। पहली चीज़ ये आपको दिखा रहा है कि आपके पास कितना क्वांटिटी अवेलेबल है इस शेयर का, इसका अभी वैल्यू कितना है, Haircut कितना है और आपको कितना उस पर Margin मिलेगा, इसे समझते हैं। तो क्वांटिटी तो आप समझ गए होंगे कि आपके पास कितने शेयर्स अवेलेबल हैं इस समय एसबीआई बैंक के, और अभी उसकी मार्केट वैल्यू जो है वो एक सौ बानवे रुपये है। और Haircut का मतलब है कि इतना परसेंट आपको Margin नहीं मिलेगा। जैसे अगर सौ रुपये, सौ रुपये का अगर कोई प्राइस है शेयर का, तो उसमें से पैंतीस परसेंट आपको Margin नहीं मिलेगा, सिर्फ पैंसठ परसेंट Margin मिलेगा। ये हर शेयर का Haircut अलग-अलग होता है।
Zerodha में लगभग एक हज़ार से ज़्यादा शेयर्स और ईटीएफ होते हैं। आ, शेयर पे भी मिलता है आपको और आपको ईटीएफ पे भी मिलता है। हाँ, ईटीएफ मतलब इक्विटी ट्रेडेड फंड, तो दोनों पे आपको Margin मिलता है। किस पे कितना परसेंट Haircut मिलेगा या कितना परसेंट Margin मिलेगा। Haircut अभी जैसे यहाँ पे देखिए लगभग पैंतीस परसेंट Margin है, सॉरी जैसे यहाँ पे पैंतीस परसेंट Haircut है तो यानी आपको लगभग पैंसठ परसेंट Margin मिलेगा। यानी अगर आपका सौ रुपये के शेयर आपके पास हैं तो आपको पैंसठ रुपये Margin मिलेगा। हज़ार रुपये के शेयर अगर आपके पास हैं तो लगभग छः सौ पचास रुपये आपको Margin मिलेगा। तो इस तरह से पैंसठ परसेंट आपको Margin मिलेगा और ये हर शेयर के लिए अलग-अलग होता है। किस शेयर के लिए कितना होता है वो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में मैं देता हूँ। एक हज़ार से ज़्यादा शेयर्स की शीट है जो Zerodha मेंटेन करता है, आप उसमें देख सकते हैं। तो इफेक्टिवली यहाँ पे भी आपको दिखाता है कि आपके पास इतना शेयर है इस प्राइस पे तो आपको Margin इतना मिलेगा, ये आपको क्लियर बता रहा है। अब इसमें से कितना क्वांटिटी आप pledge करना चाहते हैं वो क्वांटिटी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे मेरे पास एक है तो मैं सिर्फ एक क्वांटिटी यहाँ लिख के और यहाँ पे मैं उसे सबमिट कर सकता हूँ। लेकिन सबमिट करने से पहले मैं चाहता हूँ कि हम इस पे एक बार जाएं और इसे समझें कि ये क्या है। पहली जो लाइन है वो ये बोल रही है कि अगर आप ये प्लेजिंग यानी जो नीचे सबमिट वाला जो बटन है, आज शाम के चार बजे से पहले पहले अगर हम इसे सबमिट करते हैं, यानी हमारी एप्लीकेशन pledge करने के लिए अगर आज शाम के चार बजे से पहले पहले जाती है तो कल सुबह आपको इसका Margin मिल जाएगा। लेकिन अगर शाम के चार बजे के बाद आपने ये pledge रिक्वेस्ट भेजी तो आपको कल नहीं वो परसों मिलेगा। ये पहला पॉइंट है। अब हम ये तीसरा पॉइंट एक बार पहले डिस्कस करते हैं, फिर सेकंड पे आएंगे। कॉस्ट ऑफ pledge, ये आप समझिए, कॉस्ट ऑफ pledge यानी हर एक रिक्वेस्ट आपकी जो जाएगी उस पर आपको साठ रुपये प्लस जीएसटी जो है वो लगेगा। और ये चाहे एक शेयर हो, चाहे दस शेयर हो, चाहे सौ हो, चाहे एक लाख शेयर हो, एक रिक्वेस्ट पे आपको साठ रुपये लगता है। तो ये कितने शेयर हैं उस पर डिपेंड नहीं करता। तो मान लीजिए आपके पास हज़ार शेयर हैं, आपने एक साथ हज़ार का pledge दे दिया तो आपका साठ रुपये प्लस जीएसटी कॉस्ट लग गया। अब जब उसको अनप्लेज करना है तो वो भी यहीं से ही करते हैं, इसी में जैसे जहाँ pledge का ऑप्शन है वहीं पे जब आप pledge कर देंगे तो उसके बाद अनप्लेज का ऑप्शन भी आएगा। तो अनप्लेज में आप चाहें तो एक साथ अनप्लेज करें, चाहे सौ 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 करके अनप्लेज करें, आपका पैसा सिर्फ pledge करते समय साठ रुपये लगेगा, इसके अलावा और नहीं लगेगा। ये सेकंड जो पॉइंट है, ये एक इंटरेस्ट रेट लिखा है, interest of zero point zero five percent per day on any debit balance. ये डेबिट बैलेंस क्या होता है समझिए। एक्सचेंजेस की ये डिमांड होती है कि जब आप एफ एन ओ में ट्रेड करते हैं और कोई ओवरनाइट ट्रेड आप लेते हैं, यानी आज आपने ट्रेड किया और उसको आप होल्ड कर रहे हैं कल के लिए, परसों के लिए, तो उसमें एक रिक्वायरमेंट होती है कि आपके पास कम से कम फिफ्टी परसेंट कैश या कैश इक्विवेलेंट होना चाहिए। तो आप अपने पूरे शेयर्स को अगर आप pledge कर देंगे और आपके पास कैश नहीं बचेगा तो आप एफ एन ओ में ट्रेड नहीं कर पाएंगे ओवरनाइट पोजीशन के लिए, क्योंकि ओवरनाइट पोजीशन के लिए आप पचास परसेंट तक अपना Margin यूज़ कर सकते हैं जो आपने इस तरह से लिया है, और पचास परसेंट आपके पास कैश होना ज़रूरी है। अगर वो पचास परसेंट कैश नहीं हुआ, कम पड़ा, तो आपको ये इंटरेस्ट लगेगा। लेकिन अगर वो कंडीशन नहीं है तो आपको इस इंटरेस्ट के बारे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये पॉइंट हो गए। अब देखिए ये मैंने यहाँ पे ये सबमिट का बटन मैंने दबा दिया, तो अभी मेरा एक शेयर ये देखिए pledge request for S B I N जो है चला गया है। और आप यहाँ फिर से क्लिक करें तो आप इसको कैंसिल भी कर सकते हैं। मतलब ज़रूरी नहीं है कि आपका रिक्वेस्ट चला गया है तो वो हो ही जाएगा। आज शाम के चार बजे के बाद ये एप्लीकेशन रिव्यू होगी और फिर आपको Margin मिलेगा जो कल सुबह आपके अकाउंट में अवेलेबल होगा। लेकिन आपको नहीं करना है तो आप इसे कैंसिल भी कर सकते हैं। जैसे मुझे ये pledge अभी नहीं करना है तो मैं इसे यहाँ से कैंसिल कर देता हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं अनप्लेज रिक्वेस्ट कैंसिल्ड सक्सेसफुली आ गया है। तो अभी मेरे पास जो है वो दोबारा pledge करने के लिए एक शेयर अवेलेबल है। तो ये प्रोसेस हो गया पहला स्टेप वीडियो का कि pledge कैसे करते हैं। अब इसमें कुछ चीज़ें हैं इंपॉर्टेंट जो आपको ध्यान रखनी है, वो मैं वन बाय वन कवर करूंगा। पहली बात, जब आप शेयर को pledge करेंगे तो, तो अगले दिन आप कहाँ देख सकते हैं कि शेयर pledge हुआ है, तो वो देखने के लिए आप अपने kite app में जाएंगे और जब आप अपने यहाँ पे फंड्स पे आप क्लिक करेंगे तो आपको फंड्स में नीचे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको आपका जो है कोलेट्रल Margin दिखाई देगा। तो अगर आपने स्टॉक pledge किए हैं तो उसका Margin आपको यहाँ दिखाई देगा। अगर आपने कोई भी लिक्विड फंड ETF अगर pledge किया है तो यहाँ पे दिखाई देगा। तो जब यहाँ पे आपको आपका कोलेट्रल के अगेंस्ट Margin दिखाई दे रहा है तो आप उस Margin को यूज़ कर सकते हैं। ये पहली स्टेप। दूसरी स्टेप वो ये है कि आपका ये जो Margin है जो आपको यहाँ कोलेट्रल से मिला है वो आप फ्यूचर एंड ऑप्शन के लिए डे ट्रेडिंग या ओवरनाइट फ्यूचर एंड ऑप्शन के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये आप नॉर्मल जो आपकी नॉर्मल इक्विटी ट्रेड है जो ओवरनाइट या लॉन्ग टर्म के लिए आप यूज़ करते हैं उसमें आप यूज़ नहीं कर सकते हैं, या आप इसे ऑप्शंस को बाय करने में यूज़ नहीं कर सकते हैं। आप ऑप्शंस को सेल कर रहे हैं तो ये Margin जो आपको मिलता है उसे आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप ऑप्शंस बाय कर रहे हैं तो ये उसमें यूज़ नहीं होता है। नेक्स्ट पॉइंट है वो ये है कि जैसे मैंने आपको बताया कि एक्सचेंजेस की रिक्वायरमेंट है कि 50% आपके पास फ्यूचर एंड ऑप्शन में ट्रेड करने के लिए अगर आप Margin यूज़ करते हो तो 50% आपके पास कैश या कैश इक्विवेलेंट होना चाहिए। तो एक तो कैश तो आप समझ ही गए कि कैश है, कैश इक्विवेलेंट में क्या काउंट होता है? तो Zerodha में कैश इक्विवेलेंट में अगर आप लिक्विड ETF अगर कोई यूज़ करते हैं, जैसे लिक्विड बीज जो है, तो जैसे आप लिक्विड बीज अगर बाय करते हैं और उसको कोलेट्रल रख के आप उसके अगेंस्ट Margin रहते हैं तो वो Margin जो है वो कैश इक्विवेलेंट में काउंट होता है। तो उससे फ़ायदा क्या होता है कि आपको जो लिक्विड ETF है उसमें नॉर्मली आपको चार से पाँच परसेंट का जो है वो थोड़ा थोड़ा आपको वो मिलता रहता है और उसके ऊपर आप उसको एज ए कोलेट्रल रख के और उस पर margin लेते हैं, और वो margin as a cash count होता है, not as a margin against share, तो वो कैश में काउंट होता है। तो अगर आपने थोड़ा जो है वो शेयर्स रखा हुआ है एज ए कोलेट्रल, थोड़ा लिक्विड बीज रखा हुआ है कोलेट्रल, तो आपको आपके पास इंडिविजुअल कैश एक्स्ट्रा होल्ड करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। तो आई होप ये पॉइंट समझ में आया हो। अगर नहीं समझ में आया हो तो क्वेश्चन में आप पूछ सकते हैं दोबारा, I will explain you again. Last point जो है वो मेरा है कि इसमें आपके जो भी शेयर्स आपने pledge किए हैं, शेयर्स ईटीएफ, उसमें अगर कोई भी आपको जो है वो डिविडेंड मिल रहा है, कोई भी आपको बोनस मिल रहा है, या वो सारी चीज़ें जो है वो सब चीज़ें आपको मिलेंगी जबकि आपका शेयर्स जो है कोलेट्रल में पड़ा है वो वैनिश नहीं होगा। आपको यहाँ आपके पोर्टफोलियो में अगर आप देखेंगे तो होल्डिंग्स में वो नहीं दिखाई देंगे शेयर। एक बार आपने अगर उन्हें कोलेट्रल जो है करके और उनके अगेंस्ट margin लिया तो आपको होल्डिंग्स में नहीं दिखाई देंगे, वो आपको यहाँ पे नहीं दिखेंगे। लेकिन उनका कोई भी डिविडेंड आएगा या कोई भी बोनस शेयर है या कोई राइट्स इश्यू आता है तो वो सारी जो फैसिलिटीज़ हैं वो आपको इसमें मिलती रहेंगी। तो ये आई होप गाइज ये वीडियो से आपको समझ में आया हो कि आपको shares as a collateral Zerodha के पास रख के margin लेना है तो आप कैसे कर सकते हैं और इसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ध्यान रखिए, एक जो 50% वाला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ध्यान रखिए, कॉस्ट ध्यान रखिए कि हर बार आप ये करेंगे तो साठ रुपये प्लस जीएसटी आपको कॉस्ट पड़ेगा। और अगर कभी मार्केट में अचानक लॉस हुआ तो आपके पास कैश margin होना आपके पास ज़रूरी है। अगर कैश नहीं हुआ आपके पास और लॉस ज़्यादा हुआ तो Zerodha आपके जो शेयर्स हैं जो कोलेट्रल में रखे हुए हैं उनको वो सेल कर सकता है टू रिकवर द लॉस। तो ये सब चीज़ें आप ध्यान रखिए। आई होप वीडियो से हेल्प मिली हो। हेल्प मिली हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए बाय बाय, टेक केयर।